दोस्त आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने हो लहाँ कि अगर आपके पास भी जो है पोको का मोबाइल है और आपके मोबाइल की डिस्प्ले पर बार बार एड्स आते हैं आप लोग जैसे अपने मोबाइल में किसे भी आप को चलाते हो तो आपके मोबाइल की स्क्रीन पर जो है एड्स आजाते हैं और आप लोग इन एड्स से परिसान हो चुके हो लेकिन अभी तक आपके मोबाइल में जो है यह एड्स हमीशक लिए बंद नहीं हुए है तो इस वीडियो को दोस्तों आप लोग पूरा देख लेना इस वीडियो को देखने के बाद आपके यह जो है बंद हो जाएंगे आपके मोबाइल में एक भी एड्स नहीं आएगा क्योंकि इस वीडियो में आपको बताओंगा कैसे आप लोग इन एड्स को अपने मोबाइल में हमीशक लिए पर्मनेंटली बंद कर सकते हो इस वीडियो में आपको कुछ सेटिंग्स बताओंगा वो setting आपके mobile में ओन होई है जिसके वजह साथ आपके mobile में ads आते हैं तो आपको उन settings को बंद कर लेना है तो आपके mobile में ads आते हैं वो ads आना बंद हो जाएंगे तो कौन सी setting है कैसे आपको on off करना है सब को जिस वीडियों बताऊंगा तो वीडियों का आप अपको पूरा देखना है तो चले दूस्तों वीडियों को शुरू करते हैं और चैनल को सबसक्राइब नहीं कहां जिससे को आपको एlast इसी वीडियों आपको और भी मिलती रहेगी तो आपको जो है सर्च सेटिंग पर आपको यहां पर क्लिक करना है यहां पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहां पर सर्च करना है अब दोस्तों जैसे आप लोग यहां पर सर्च करोगे एड्स तो आपके सामने यहां पर जो है एड्स नाम से एक सेटिंग आएगी तो आपको को एड़ किलिक हो तो आपको मोबाईल में जो यह सेटिंग ऑन हुगी है तो आपको आपको सिंपली से सबसे पहले सेटिंग को ओफ करना एपका ये ओऊ होगी llega पहुए सबसे पहले सेटिंग को ऑफ करना है आपको आपको पूरी तरी वीडियो को देखनाना हुँ है तब आपके mobile में एड्स जो है बंदों के डिस्प्ले एड्स उसके बाद दोस्तों आपको यहां पर चेया करना है आप यहां पर आपको जो है नीचे आना जिसा आप लोग यहां पर नीच आओगे तो आपको यहां पर दोस्ते को ओप्शन दिखाए देगा एक सेटिंग देखाए दे रहा दोस्तों यहां पर एड्स का ऐड्स एड्स पहली है उसके बार दोस्तों के सामें आपको यहां और यहांपर क्लिक करना है इते में बंद्रक्व घस doesn't यहां पर क्या करना है यहां पर दिख जिख रहा है मैनेज यूऐर गूकल कांट को उप्शन जो की बहुत important setting बताने वाला हूँ तो आपको धूल सो विडियो को पूरा देखना है और मैं आपको जो setting बता हूँ, वो करते रहना है तो आपको यहां पर देखना है manage your google account options पर आपको simple से खिली करना है ध्लिक करना है, यहाँ पर आप के सामने दिखाए देखा मैं आपको यहां पर दिखा रहा हूं यहां पर आपको देखना है परस्टनलाइजड एड्स में आपको एक ओप्शन दिखाए देगा दोस्तों यहां पर और पिल्कुल बेक आजाना है अब दोस्तों इतना करने के बाद आपके मोबाइल में जो एड्स आते हैं वो आइड्स आना बंद हो जाएंगे लेकिन दोस्तों भी आपके मोबाइल में जो है पूरी तरह से इस बंद नहीं हुए तो आपको दूस्तों, और क्या करना है, आपको यहाँ सिंपली से, आपके मोबाईल में जो Chrome ब्रावजर होता है, उसको आपको यहाँ पर जो आपको यहाँ करना है तो आपको आपको यह एक ओप्सान दिखा देगा या फर आपको इस तरह से three line दिखा देगी तो आपको यहा आपको चलिक चलिक कर दिया अब यहां पर क्लिक कर लिए इसको थोड़ा कि uncle और होगी तो हैं पर आपको फॉप्ष現在 दिखाए देगा मैं आपको यहाँ पर दिखा रहा हूँ Site Settings का तो आपको Site Settings पर आपको यहाँ पर क्लिक करना है तो आपको मैंने क्लिक कर लिया उसके बाद दोस्ते आपको आपके सामने काफी सारी Settings आगी अब मैं आपको जो जो Settings बता हूँ तो सबसे पहले सेटिंग की बात करें तो दोस्तों को सबसे पहले हWow क्या करना है। सबसे पहले आपपको ऑप्सन दिखाए देगा दोस्ते यहापको आईलाइट करना हूँ ही। तो आपको जोई सिंपरी से cookies प्रापको यहां पर click करने के पार दोस्तों आपके mobile में कुछ इस तरह का इंटरफेस हागा इसको यह दोगा सुपर करना है तो आपको मोबाल में यहां पर आपको एक और इसको ओफ कर लेना इसके बाधाना है बैक नहीं के बाद ऊस्ता हूं आपको यह और सेटिंग दिखाए देगी मैं हमार पर हाइलाइट कर रहा हूं यह पर एड्स नामसे तो आपको सब्सक्राइड यह पर क्लिकरना है आपको अगर ङ gli हम्टीर में जो जो सेटिंग बता ही वर को आपके मोबाएल में जो एड्स आते हैं वह आना बिल्कुल बनद जाए गे और आपके मोबाएल में जो आप कोई भी एड़ नहीं है